हेलो फ्रेंड्स, सो आज हम करेंगे कंफ्यूजिंग वर्ड। ऐसे कंफ्यूजिंग वर्ड जिन्हें सुनकर ही हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसका क्या मतलब होगा वगैरह वगैरह हम सोचने लगते हैं। सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे रेन से। R E I N rein, next R A I N rain, next R E I G N reign. Okay, फिर हम करेंगे steal, S T double E L steal, S T E A L steal. इसके बाद हम जानेंगे R I G H T right का क्या मतलब होता है और R I T E rite का क्या मतलब होता है। ओके गाइस, ये कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिन्हें सुनकर ही हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसका क्या मतलब होगा भाई। लेकिन ये इनकी थोड़ी, इनकी प्रोनाउंसिएशन जो है वो सेम होती है, इनके स्पेलिंग थोड़े चेंज, स्पेलिंग जो है उनमें थोड़े चेंजेस होते हैं, उनमें थोड़ा अलग स्पेलिंग होते हैं, बट इनके मीनिंग जो हैं वो अलग होते हैं, सिर्फ इनकी प्रोनाउंसिएशन सेम होती है। ओके, एंड इसका फ़ायदा ये होता है कि हम एक लर्न करेंगे, जैसे हमने रेन के बारे में ऐसे कर लिया तो हम एक बार रेन के बारे में सोचेंगे तो हमें दो जो दूसरे हैं वो भी हमारे माइंड में आ जाएंगे कि एक रेन का मतलब होता है बारिश, दूसरे रेन का मतलब होता है घोड़े की लगाम और तीसरे रेन का मतलब होता है राज्यकाल। तो एक लर्न करेंगे तो दो हमें ऑटोमेटिकली हमारे माइंड में आ जाएंगे। Okay guys, so one by one हम इन्हें करेंगे। सो, बने रहिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और let's start. R E I N rein का मतलब होता है घोड़े की लगाम। Hold the rein of the horse, hold the rein of the horse, कृपया घोड़े की लगाम पकड़ो, कृपया घोड़े की लगाम पकड़ो। Okay, R E I G N reign, reign का मतलब होता है राज्यकाल। In the reign of Ashoka everyone was happy. Okay, Ashok के राज्यकाल में सभी प्रसन्न थे। And the third one is R A I N rain. Rain के बारे में आप सब जानते हो कि इसका मतलब होता है बारिश। एग्जाम्पल देख लेते हैं, इट इज़ रेनिंग, बारिश हो रही है। आगे बात करते हैं स्टील की, S T double E L steal. Steal का मतलब होता है गाइस चुराना। एग्जाम्पल देख लेते हैं, do not steal anything, do not steal anything. Okay, sorry guys, S T A L steal, steal का मतलब होता है चुराना। एग्जाम्पल है डू नॉट स्टील एनीथिंग, किसी चीज़ की चोरी मत करो। ओके, नेक्स्ट है S T double E L steel. Steel का मतलब होता है फौलाद। My knife is made of steel, मेरा चाकू फौलाद का बना हुआ है। आगे देखते हैं right, R I G H T right. Right का मतलब होता है अधिकार। Okay, freedom is our birth right, freedom is our birth right, स्वतंत्रता हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। ओके, नेक्स्ट है R I T E, rite. Rite का मतलब होता है रस्म। His last rites will be performed today, his last rites will be performed today, उसकी अंतिम रस्म आज ही की जाएगी। ओके, और right, R I G H T, right का मतलब आप जानते हैं गाइस दायां भी होता है, जैसे आपका राइट।